Hello everyone, you are welcome to Bestnotestutorial. आप लोगों का स्वागत है Bestnotes Tutorial पे। आज हम बात करने वाले हैं Francis bacon के बारे में। सबसे पहले हम Francis bacon की लाइफ से रिलेटेड जितने फैक्ट हैं उन उन पे बात करेंगे। जो भी आपके इम्पोर्टेंट, हमने इसे सीक्वेंस में इसलिए लगाया है कि जो भी इम्पोर्टेंट जितने भी फैक्ट्स हैं उनकी लाइफ से वो आप लोगों को पता चल जाए और इन्हीं से रिलेटेड आप लोगों को Francis bacon से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे important works of Bacon. First is Advancement of Learning 1605 में ये पब्लिश हुआ था। Next one Instauratio Magna 1612, New Atlantis 1627. Then we will be talking about Novum Organum and History of Henry seventh, Essays uh, 95, 1612, 1625, जो कि हमें पता है कि थ्री एडिशंस में उनके कौन-कौन से इम्पोर्टेंट नॉवेल उन्होंने लिखे थे, सॉरी Essays उन्होंने लिखे थे, वो हम सभी उनके बारे में बात करेंगे। और फाइनली हम उनकी जो कोटेशंस हैं उनकी वर्क से रिलेटेड जो बार-बार पूछी जाती हैं वो लास्ट में बात करेंगे। उससे पहले The Wisdom of the Ancient 1609, Meditation Sacre and quotations from Essays of Bacon, इनके बारे में हम बात करेंगे, उनको हम पूरा discuss करने वाले हैं। तो चलिए शुरू से स्टार्ट करते हैं। तो जो फर्स्ट फैक्ट है वो है आपका Francis Bacon. Francis Bacon is called the father of English essays and in French Montaigne is called the father of essays. यहाँ पे आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो, जो फादर ऑफ Essays की बात आती है तो हम बात करते हैं कि फ्रेंच फादर ऑफ Essays कौन है। आप लोगों को English Essays, sorry English Essays जो है वो है आपका Francis bacon. लेकिन अगर हम फादर ऑफ Essays की बात करते हैं तो वो है मॉन्टेन। और मॉन्टेन जो है वो कहाँ के रहने वाले थे, ये हैं आपके फ्रेंच, तो फ्रांस के रहने वाले हैं। His collection of essays is Essays. तो जो मॉन्टेन का जो वर्क है वो क्या कौन सा है आपका Essays, और वो पब्लिश हुआ था 1581 में। Bacon's father was the Lord Keeper in the court of Elizabeth, and while going with her, uh, with his father in the court, he was jestingly called Little Lord Keeper. तो उन्हें Little Lord Keeper कहा जाता था और उनके जो फादर थे लॉर्ड कीपर थे। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी टीजीटी पीजीटी लेवल पे पूछ लिए जाते हैं कि लिटिल लॉर्ड कीपर किसको कहा जाता था, तो ये बेकन का ही नाम था जिसे कि कोर्ट में कहा जाता था। He was knighted in 1603, उन्हें जो नाइट की उपाधि मिली थी वो मिली थी आपके 1603 में। In 1607 he was appointed as solicitor general. In 1613 he was appointed attorney general. In 1617 he was appointed Lord Keeper and 1618 he became Lord Chancellor.
In 1621 he was charged with bribery in the House of Lords. तो ये जो इंसिडेंट था उनकी लाइफ का, ये आपको याद रखना है कि 1621 में उन्हें चार्ज विद ब्राइबरी। अब इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार कि कब हुआ था, तो इस इट वाज 1621। और ये भी पूछा जाता है कि कौन सा वो राइटर है जिसे ब्राइबरी के चार्ज में अरेस्ट किया गया था, तो वो थे आपके Bacon. The House of Lords removed him from his its membership, dismissed from all post and was fined forty thousand dollar and life imprisonment, but next day he was release. तो उन्हें लाइफ इम्प्रिजनमेंट मिला था, लेकिन नेक्स्ट डे ही उनको रिलीज कर दिया गया था। Alexander Pope said about him, if parts allure thee, think how Bacon shine, the wisest, brightest and meanest of mankind. यहाँ पे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कोटेशन बहुत बार पूछी जाती है। ये भी पूछा जाता है कि किसके बारे में ये बात कही गई है कि the wisest, brightest and meanest किसको कहा गया है, तो कहा जाता है बेकन के लिए। तो ये तो आप लोग जान चुके होंगे उनके कैरेक्टर से कि ब्राइबरी के लिए उनको लिया अरेस्ट किया गया था, इसलिए मीनेस्ट हम उन्हें कह सकते हैं। और वाइजेस्ट और ब्राइटेस्ट तो उनके जो वर्क्स हैं आप लोगों ने देखा होगा ऑफ स्टडी, तो उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से वो चीज़ें लिखी हैं, इसलिए उन्हें हम वाइजेस्ट और ब्राइटेस्ट भी कह सकते हैं। Bacon is called father of empiricism and the father of scientific method by Voltaire. तो वॉल्टर ने उन्हें कहा था फादर ऑफ एम्पायरिसिज्म और फादर ऑफ साइंटिफिक मेथड। तो इस तरह के क्वेश्चंस आप लोगों को पूछे जाते हैं। फादर ऑफ एम्पायरिसिज्म किसको कहा जाता है, फादर ऑफ साइंटिफिक मेथड किसको कहा जाता है। Bacon divided his works into three branches. उन्होंने जो अपने वर्क्स थे उनको थ्री ब्रांचेस में डिवाइड uh, किया था। पहला था साइंटिफिक, दूसरा religious and judicial work. Bacon attacked Aristotle. यहाँ पे आप लोगों को ध्यान रखना है कि बेकन जो थे उन्होंने एरिस्टोटल को अटैक किया है, अपोज किया है। He listed 27 privileged instances. His essays of garden is considered the personal essay as his personal essay. तो इस आप लोगों को पूछा जा सकता है कि उनका जो बेकन का जो कौन सा ऐसे है जिसको उन्होंने पर्सनल ऐसे माना जाता है या उसको एक अपनी लाइफ से रिलेटेड उन्होंने लिखा है, तो वो था उनका of garden. As per Bacon, the obstacles that hinders the advance of reason are called the idols. तो आप लोगों को तीन टर्म याद रखने हैं, एक तो है द आइडल्स, दूसरा है एक्सियोम्स और इंडक्शन लॉजिकल मेथड। तो ये तीन चीज़ें उन्होंने किन किन चीज़ों के लिए कही है वो आप लोगों को ध्यान रखना है। तो आइडल्स उन्होंने किस चीज़ के लिए कहा है, Bacon the the obstacle that hinder the advance of reason, ये इनको उन्होंने आइडल्स कहा है।
According to Bacon, the true statements that are eventually produced by considering natural phenomena, uh, phenomena is called axiom. Axiom उन्होंने किसको कहा था? True statements that are eventually produced by considering natural phenomena. उसके बाद है आपका Bacon is associated with the induction logical method, और जो बेकन है उन्हें इंडक्शन लॉजिकल मेथड से जोड़ा जाता है। Jonathan Swift parodied New Atlantis in third book of Gulliver Travels, और जो जोनाथन स्विफ्ट थे उन्होंने जो थर्ड बुक थी उनकी गुलिवर ट्रैवल में, उन्होंने New Atlantis को पैरोडी पैराडाइड किया था। अब उनकी जो इम्पोर्टेंट वर्क है उनके बारे में बात कर लेते हैं। एडवांसमेंट ऑफ लर्निंग 1605, इसमें in this work Bacon tries to encourage King James first to support some immortal work that contains this philosophy of Bacon, uh, systematizing his ideas for the reform and revival of knowledge. It is divided into two parts. ये जो वर्क है ये आपका दो पार्ट में डिवाइडेड है। फुल टाइटल जो है वो है आपका of the Proficiencies and Advancement of Learning Divine and Human. It was written in the form of letter, a letter to King James first. अब क्वेश्चन आता है आप लोगों का कि जो आपका ये वर्क है एडवांसमेंट ऑफ लर्निंग जो कि 1605 में पब्लिश हुआ था, लिखा गया था, वो किसके लिए, किस किंग के लिए लिखा गया था? अब हेनरी दे दिया जाएगा, जेम्स फर्स्ट, सेकंड, थर्ड दे दिया जाएगा, तो ये किंग जेम्स फर्स्ट को लिखा गया था और ये एक लेटर की फॉर्म में लिखा गया है। He divided human understanding in three parts, तीन पार्ट में। तो क्वेश्चन आप लोग देखते, खुद से क्वेश्चन बनाते हुए चलिए, आ, साथ में साथ ही साथ इसलिए क्वेश्चंस बना रहा हूँ कि ये एक मेरा खुद का मेथड है कि जब मैं किसी टॉपिक को पढ़ता हूँ तो खुद के लिए इसी तरह के क्वेश्चंस बनाते हुए चलता हूँ, जिससे कि कहीं ना कहीं उस टॉपिक की एक अंडरस्टैंडिंग और फैक्ट उस टॉपिक के ज़्यादा याद हो जाते हैं। तो आप लोग भी इस तरह से कर सकते हैं। तो जो थ्री पार्ट्स हैं वो कौन-कौन से हैं? तो पहली चीज़ है उन्होंने ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग को, पहला क्वेश्चन यही है कि कितने पार्ट में बनाया था, तो उन्होंने थ्री पार्ट्स में उसको डिवाइड किया था। तो पहला था उन्होंने कहा था हिस्ट्री, दूसरा है पोइट्री और थर्ड है आपका philosophy. Related to man's faculty of memory, poetry related to man's faculty of imagination and philosophy is man's faculty of reason. तो तीन चीज़ें हैं, तो उन्होंने किसको किससे कनेक्ट किया है, ये क्वेश्चन भी बेकन से काफ़ी बार पूछे गए हैं। हिस्ट्री को उन्होंने मेमोरी से रिलेट किया है, पोइट्री को इमेजिनेशन से और फिलोसफी को उन्होंने रीजन से कनेक्ट करके चल रहे हैं। Now Instauratio Magna 1620, it is written in Latin, divided into six books, और इसे छः किताबों में उन्होंने पब्लिश किया है। It means the great Instauratio. Bacon planned this in imitation of the divine work, the work of 6 days of creation as defined in the Bible, leading to seventh day of rest or Sabbath.
Next is the New Atlantis 1627. This work is like Utopia, a fragmentary sketch of Baconian Utopia. तो उन्होंने इसे यूटोपिया की तरह लिखा है और अपना जो उनका यूटोपिया था या हम कहें कि एक इमेजिनरी प्लेस उन्होंने बनाया था अपने दिमाग में, उसके बारे में है। He tells how by ancient a ship party comes to a land in which there was a great college of science which he begins to describe. तो उन्होंने एक स्टोरी के जैसे इसे बताया है कि एक जो शिप पार्टी है वो एक लैंड पे आ जाती है जो कि क्या है वहाँ पे जो साइंस है उसे बहुत अच्छे से यूज किया जाता है। This dream was to be partly fulfilled in the foundation of Royal Society in 1662. It is about inhabitants of Bensalem, that means son of peace. तो ये जो टर्म है ये आप लोगों को याद रखना है, बेंसलम, एंड बेंसलम का मीनिंग है son of peace. Bensalem is described as a utopian city. ये भी बात आप लोगों को पूछी जा सकती है कि जो यूटोपियन सिटी है उसका नाम क्या था, तो उसका नाम है आपका Bensalem. And where inhabitants are described as having moral character और ऑनेस्टी। और यहाँ पे क्या है कि जो यूटोपियन सिटी है वहाँ पे रहने वाले जो लोग हैं, इनहेबिटेंट्स जो हैं वो क्या हैं, उनके अंदर बहुत अच्छी क्वालिटीज़ हैं और मॉरल कैरेक्टर और ऑनेस्टी का हम कॉम्बिनेशन उन्हें कह सकते हैं। There is a description of Solomon's house in this book. और यहाँ पे सोलोमन, सोलोमन्स हाउस का डिस्क्रिप्शन भी इस बुक में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये फैक्ट आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से याद होने चाहिए। The Novum Organum, It is a Latin work in which he discussed the new logic of reasoning upon which his philosophy, his philosophy was founded. तो उन्होंने अपना जो न्यू लॉजिक ऑफ रीजनिंग के बारे में उन्होंने इसमें कहा है, the Novum Organum, and it is the second part of the Instauratio Magna. तो यही ये जो द Novum Organum है ये वर्क 1620 में पब्लिश हुआ था और इसमें ये सेकंड पार्ट है आपका इंस्टॉरेशियो मैग्ना का। It means new method. Novum Organum का मीनिंग आप लोगों को पूछा जाएगा तो वो है आप लोगों का Novum Organum का new method. It is dedicated to James, ये भी जेम्स को डेडिकेटेड है। And this book first divided into two parts on the interpretation of nature and empire of man, and second part is on the interpretation of nature or the reign of man. History of Henry VII, 1622. It marked a new era in English historiography, blended elements of Italian Renaissance and classical antiquity. तो ये एक न्यू एरा इसे इंग्लिश हिस्टोरियोग्राफी में माना जाएगा और इसमें आप लोगों को दो एलिमेंट देखने को मिलते हैं, एक इटालियन रेनेसा और दूसरा क्लासिकल एंटीक्विटी के बारे में। Essays, अगर हम उनकी एडिशंस की बात करें तो थ्री एडिशंस उन्होंने पब्लिश किए थे।
और उसमें फर्स्ट एडिशन जो आया था वो आया था आपका 1595 में। और उन्होंने 10 essays were published including Christian Meditation and of the Colours of Good and Evil. तो कम से कम आप लोगों को जो एडिशंस हैं उनके अंदर के दो दो या आप जितने यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं वो सारी लिस्ट आप लोगों को याद होनी चाहिए, आ, क्योंकि इस तरह से पूछा जाएगा क्वेश्चन कि जो ऑफ डेथ था वो कौन से एडिशन में आप लोगों को वो आ, पूछा जाएगा कि कौन से एडिशन में ये पब्लिश हुआ था। तो ये आपका सेकंड एडिशन में हुआ था जो कि 1612 में पब्लिश हुआ था। इसमें 38 Essays थे और इसके लिए आप लोग सिंपली इस तरह से लिख सकते हैं। आ, नीचे ऊपर आप लोग लिख लीजिए कि 95 एंड देन 12 एंड 25 और नीचे लिख लीजिए 10, 38 एंड 58। तो इस तरह से आप कभी भूलेंगे नहीं कि इसे अगर आप दो चार बार लिख लेंगे कहीं पर तो आप लोगों को ईयर्स और जो नंबर ऑफ Essays थे वो आप लोगों को याद हो जाएंगे। इसके अलावा अब हम बात करते हैं कि इसमें कौन-कौन से Essays थे जो इंपॉर्टेंट Essays आप लोगों को याद रखने हैं। 38 Essays में of death, of religious, of life, of nobility, of dispatch, of friendship, of ambitions, of young men and age, of beauty, of nature in man, of custom and education, of fortune, of vain glory, of praise, etcetera. In third edition, which got published in 1625, uh, it consists of, uh, 58 essays. यहाँ पे जो थे 25 में ये आपके 58 Essays, uh, इसमें पब्लिश हुए थे। Uh, first was, uh, here including of trust, of revenge, of adversity, of, uh, simulation and dissimulation, of envy, envy and of boldness, of travel, of delays, of innovation, of suspicion, of plantation, of prophecies. And full title of these essays, Religious Meditation, Places of, uh, Persuasion and Dissuasion, Seen and Allowed, The Wisdom and the Ancient, 1609. Uh, it is, it has the another title, De Sapientia Ventorum. It got published in Latin, तो ये भी उन्होंने Latin में पब्लिश किया था। It unveils the hidden meaning and teaching behind ancient Greek fables. और ये अगर हम कहें विजडम ऑफ एंशिएंट, ये किस चीज़ के बारे में था, तो ये एंशिएंट ग्रीक फेबल्स इस वर्क में उन्होंने, अ, उनके बारे में बताया था। The book opens with two dedications, Earl of Salisbury, और उन्होंने डेडिकेटेड जो किया था इस वर्क को, पूरे वर्क को, तो अर्ल ऑफ, अ, सैलिसबरी में किया था, को किया था, एंड यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज को। Meditation Sacrae 1597, it is a collection of religious meditations. और जो मेडिटेशन सैक्रे है उसमें ये उन्होंने रिलीजियस मेडिटेशन के बारे में लिखा था। कोटेशंस, जो important quotations हैं उन्हें discuss कर लेते हैं, उन्हें देख लेते हैं और आप लोगों को ये बहुत अच्छे से याद करनी है।
Unmarried men are best friends, best masters, best servants, but not always best subjects of marriage and single life. So this comes from this work. Wives are young men mistress, companion for middle ages and muses for old. Of marriage and single life. Studies serve for delight. This quotation is very important and, uh, this is asked in several exams. ये काफ़ी exams में पूछा गया, uh, पूछी गई quotation है। Studies serves for, serve for delight, for ornament and for ability. Of from of studies. Reading makes a full man, conference a ready man, and writing an exact man. Of studies. This is also important one. And crafty condemns studies. और ये एक तरह से और पूछी जाती है ये कोटेशंस, मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि, अ, कई बार ये फिल इन द ब्लैंक्स में पूछी जाती है कि यहाँ पर, उम, आप लोगों को स्टडीज़ जो है वो हटा दिया जाएगा और सिंपल मैन की जगह या तो एडमायर हटा दिया जाएगा और वाइज मैन यूज़ हटा दिया जाएगा। इसी तरह से ये पिछली बार एलटी या लेक्चर में पूछा गया था। So crafty man condemns studies, simple man admire them and wise man use them. तो आप लोगों को Francis bacon के एटलीस्ट जो कोटेशंस है वहाँ से ज़रूर क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको बहुत अच्छे से याद करके जानी है। कोटेशन का हर पार्ट आप लोगों को याद होना चाहिए। Uh, some books are to be tested, others to be swallowed and some few to be chewed and digested. This is from of studies. History makes man wise, poets witty and mathematics, uh, subtle nature. So ये इसी तरह से पूछा गया था कि जो हिस्ट्री है वो किस, क्या चीज़ करती है। So it makes a man wise, poets witty and the mathematics subtle mind and philosophy deep, moral grave, logic and rhetoric able to, uh, center. Of studies, read not to contradict nor to believe but to weigh and consider. This is from of studies. So, uh, जो वाइजेस्ट एंड ब्राइटेस्ट कहा गया है bacon को, आप लोग समझ सकते हैं कि उन्होंने कितना, uh, uh, कितनी डीप बातें उन्होंने बहुत छोटी-छोटी, uh, लाइंस में उन्होंने लिखी हैं। Next is men in great place are thrice servant, servant of the sovereign or state, servant of fame and servant of business, of the great place. It were better to have no opinion of God at all than such a, such as opinion as is worthy, unworthy of him. It is from of supersti-, uh, superstition. Since custom is the principal magistrate of men's life, let men by all means endeavor to obtain good customs, of customs and education. Beauty as is as summer fruit, which are easy to corrupt and cannot taste, and for most part it makes a desolate use and an age a little out of countenance. It is from of beauty.
Certainty is it is heaven upon earth to have a man mind move in charity, rest in providence and turn upon the poles of truth. This is from Of Truth. आपको कोटेशंस अगर आप लोगों को याद करनी है तो एक दो बार पढ़कर कोटेशन याद नहीं होती है, बहुत बार आपको उनका रिपीटिशन करना पड़ेगा। Children sweetness labours but they makes misfortunes more bitter. They increase the cares of life but they mitigate the remembrance of death. Lookers of many times see more than the gamesters. God Almi- uh, Almighty first planted a garden, and it is needed the purest of human pleasure. It is from of garden. So with this we end this session. Uh, but remember that for, uh, LT and lecture you need to mug up a lot of things. Uh, you don't need to understand lots of things, but you need to mug up. So जितनी ज़्यादा चीज़ें आप याद कर सकते हैं, रट सकते हैं, उन्हें रटिए। Francis bacon के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें हमने इस, अ, अ, लेसन में देख ली हैं। इनसे होपफुली कि आप लोगों को बहुत हेल्प मिली होगी। If you, uh, really feel that this video helped you, just like the video and share it with others. Thank you for watching. See you in next video.